आसन का शाब्दिक अर्थ है शारिरिक मुद्रा तो जब हम मुद्रा कहते हैं तो शरीर के द्वारा ली जाने वाली हर मुद्रा एक आसन होता है अब ये एक आसन है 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 तो कितने आसन संभव हैं अंगिनत अंगिनत मुद्राएं जो ये शरीर ले सकता है उन अंगिनत मुद्राओं में से जो ये शरीर ले सकता है हमने 84 आसनों को योगासन के रूप में पहचाना है ये 84 आसन वो संभावनाएं हैं जिनमें आपका शरीर आपके सामने रुकावट नहीं बनेगा बल्कि आपकी परम संभावना के लिए एक माध्यम का काम करेगा इंसान जो कुछ करता है उसे करने में सबसे बड़ी रुकावट क्या है? ये उसका शरीर और उसका मन है जिसे मददगार होना चाहिए था वो एक रुकावट सिर्फ इसलिए बन गया है क्योंकि हमने इसकी अच्छे से खोजबीन नहीं किया योगासन का मतलब है कि आप अपने जीवन को अपने हाथ में ले रहे हैं अपने शरीर और मन को एक संभावना में रुपांतरित कर रहे हैं ना कि अपने जीवन में एक रुकावट ये एक मार्ग बन रहे हैं ना कि एक रुकावट आपके अनुभों में हर भावनात्मक, मनोवे ज्ञानिक और चेतना के स्तर के लिए आपका शरीर स्वभाविक रूप से एक खास मुद्रा ले लेता है मतलब अगर आप गुस्सा हैं तो आप एक तरीके से बैठते हैं आप शांति पूर्ण हैं तो दूसरे तरीके से आप में उथल पूथल है तो आप एक तरह से बैठते हैं आप शांति चित हैं तो दूसरे तरीके से इस तरह से अगर आप अपने जीवन पर ध्यान देंगे तो आप देखेंगे कि चेतना की जिन अलग-अलग स्थितियों का आप अनुभव करते हैं उनके लिए आपका शरीर अलग-अलग मुद्राएं ले ले लेता है आसनों का विज्ञान इसके उल्टे पर आधारित है सचेतन रूप से अपने शरीर को एक खास मुद्रा मिला कर आप अपनी चेतना को भी उपर उठा सकते हैं जैसा आप सोचते हैं, महसूस करते हैं, अनुभव करते हैं और जीवन को समझते हैं, उसे आपके बैठने के तरीके से बदला जा सकता है शरीर पर काम करना सबसे आसान है अगर आप अपने मन के साथ कोई चीज करने के कोशिश करते हैं तो ये बहुत सी चालें खेलेगा। कम से कम शरीर के मामले में आप जानते हैं कि आपका शरीर इसे सही कर रहा है या नहीं, कि शरीर सहयोग कर रहा है या असहयोग कर रहा है। ये मन अगर आप इस पर बहुत दबाव डालते हैं, तो ये आपके साथ हर तरह की चाल चलेगा. ये आपको हर तरह की चीजों पर विश्वास करा देगा और अगले दिन धोका देगा. पर शरीर ऐसा नहीं है. ये विश्वास के लायक है. अगर आप इस पर समझदारी से काम करेंगे, तो योगासन आपको परमेकत्व की संभावना तक जरूर ले जाएंगे. योगासन के अभ्यास से अंगिनत लाब मिलते हैं, जिनमें पुरानी बिमारियों से राहत, शरीर और मन को एक उची संभावना के लिए तैयार करना और उम्र बढ़ने की प्रक्रिया को धीमा करना शामिल है. करना शामिल है.